हेलो दोस्तों, आपके अपने YouTube channel A3academy में मैं आनंद कुमार आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों जैसे कि हम कि MPGK देख रहे थे और MPGK में दोस्तों हमारा टॉपिक चल रहा था मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य को हम कवर कर चुके हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं दोस्तों मध्य प्रदेश के जैव आरक्षित क्षेत्र व टाइगर प्रोजेक्ट। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश के जैव आरक्षित क्षेत्र व टाइगर प्रोजेक्ट के बारे में देखेंगे और सारे जो भी फैक्ट्स बचे हुए हैं दोस्तों तो वो हम कंप्लीट करने वाले हैं। आज से आपका यह टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अब इसके बाहर का एक भी क्वेश्चन नहीं जाने वाला है। अगर आपने हमारे पुराने वीडियोस को नहीं देखा है तो आप प्लेलिस्ट में जरूर जा करके देखिएगा दोस्तों। ये हमारा अठारहवां पार्ट है। जी हाँ दोस्तों, इसके पहले सत्रह वीडियो MPGK के अपलोड हो चुके हैं, बहुत अच्छे तरीके से हमारे द्वारा कवर किए गए हैं। अगर आपने उन्हें नहीं देखा तो आप एक बार जा करके जरूर देखिएगा। तो चलिए हम अपना आज का सेगमेंट स्टार्ट करते हैं। सेगमेंट स्टार्ट करने से पहले दोस्तों अगर, अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने मित्रों को शेयर करिए। चलिए हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों हम देखते हैं मध्य प्रदेश के टाइगर प्रोजेक्ट। जी हाँ दोस्तों, आज हम मध्य प्रदेश के टाइगर प्रोजेक्ट को सबसे पहले देखते हैं। तो टाइगर प्रोजेक्ट को आप देखिए तो सबसे पहले अगर बात करते हैं दोस्तों तो हमारा टाइगर प्रोजेक्ट है कान्हा को। जी हाँ दोस्तों, जो हमारा कान्हा राष्ट्रीय उद्यान है उसे सबसे पहले टाइगर प्रोजेक्ट में शामिल किया गया था। कब किया गया था दोस्तों, तो आप बताओगे सर इसे शामिल किया गया था सन उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में। जी हाँ दोस्तों, सन उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर पे। वहीं अगर बात करते हैं दोस्तों कान्हा राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना कब हुई थी, दोस्तों आप बताओगे सन उन्नीस सौ पचपन में कान्हा राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हुई थी। अब आगे बात करते हैं दोस्तों दूसरा जो था, दूसरा आप बोलोगे सर पेंच राष्ट्रीय उद्यान। जी हाँ दोस्तों, पेंच राष्ट्रीय उद्यान दूसरा हमारा पेंच राष्ट्रीय उद्यान। पेंच राष्ट्रीय उद्यान को टाइगर प्रोजेक्ट में कब शामिल किया गया, आप बोलोगे सर पेंच राष्ट्रीय उद्यान को उन्नीस सौ बानवे। जी हाँ दोस्तों, उन्नीस सौ बानवे में प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया। अगर पेंच की बात करें दोस्तों तो इसे प्रदर्शनी इंदिरा के नाम से भी जाना जाता है और यहाँ मोगली लैंड भी विकसित किया जा रहा है। वहीं अगर बात करते हैं तो इसकी स्थापना कब हुई थी, अब बोलोगे सर पेंच, पेंच राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना हुई थी सन उन्नीस सौ उन्नीस सौ तिरासी में। जी हाँ दोस्तों, पेंच राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना की गई थी सन उन्नीस सौ तिरासी में। अब देखिए कुछ बच्चे कंफ्यूज होते हैं कि सर पेंच राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना तो उन्नीस सौ पचहत्तर में की गई थी। जी हाँ दोस्तों, की तो उन्नीस सौ पचहत्तर में की गई थी, लेकिन इसको जब उन्नीस सौ पचहत्तर में यह बना था तो यह बना था अभ्यारण्य। जी हाँ दोस्तों, उन्नीस सौ पचहत्तर में पेंच राष्ट्रीय उद्यान जो है यह पहले अभ्यारण्य के रूप में स्थापित किया गया था। तो अगर पूछते हैं कि पेंच राष्ट्रीय उद्यान कब बना तो आप बोलोगे सर उन्नीस सौ तिरासी में बना है। वहीं अगर पूछता है पेंच को अभ्यारण्य कब घोषित किया गया तो आप बोलोगे सर उन्नीस सौ पचहत्तर। तो ये डाउट आप याद रखिएगा। आगे तीसरे नंबर पे बात करते हैं दोस्तों, तीसरा जो है वो है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। जी हाँ दोस्तों, बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। तो अगर बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान की बात करते हैं दोस्तों तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ तिरानवे में यह प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया। कब किया गया आप बोलोगे सर उन्नीस सौ तिरानवे प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया। वहीं अगर बात करोगे इसे राष्ट्रीय उद्यान में के रूप में कब स्थापित किया गया तो आप बोलोगे सर इसे उन्नीस सौ आप बोलोगे सर इसे उन्नीस सौ अड़सठ, जी हाँ दोस्तों, इसे उन्नीस सौ अड़सठ में राष्ट्रीय उद्यान के रूप में विकसित किया गया था, अगर बात की जाए तो, ठीक है ना। इसके साथ एक और कौन सा राष्ट्रीय उद्यान स्थापित होता है, आप कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करके बताइए। आगे बात करते हैं चौथे की, तो चौथा जो हमारा राष्ट्रीय उद्यान है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान। जी हाँ दोस्तों, पन्ना राष्ट्रीय उद्यान। तो पन्ना राष्ट्रीय उद्यान कब प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल हुआ? बोलो सर उन्नीस सौ चौरानबे। कब शामिल हुआ? उन्नीस सौ चौरानबे में। तो दोस्तों देखिए क्रम से आपको याद रखना है, कान्हा का तो सभी याद रखते हैं उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर में। अब वहीं बात करते हैं दोस्तों पेंच, बांधवगढ़ और पन्ना, ये तीन में हमेशा कंफ्यूजन रहता है और एग्जाम में ये तीनों में से एक जरूर आ जाता है। तो याद रखिएगा इसकी एक ट्रिक है, पेंच बांधू पन्ना। याद रखिएगा पेंच बांधू पन्ना। भाई आप पन्ना को कैसे बांधते हो? पेंच करके। तो याद रखिए पेंच बांधू पन्ना, तो पेंच से आपने बांधा क्या? पन्ना। याद रखिए पेंच से आपने बांधा क्या? पन्ना, पेंच से बांधा पन्ना। तो ऐसे रखिए पेंच बानबे, पेंच उन्नीस सौ बानबे और बांधा यानी बांधवगढ़ उन्नीस सौ तिरानबे और पन्ना उन्नीस सौ चौरानबे। वहीं अगर बात करते हैं दोस्तों चौथे अभ्यारण्य की, तो चौ, सॉरी चौथा राष्ट्रीय उद्यान की, तो जो चौथा राष्ट्रीय उद्यान था वह सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान। जी हाँ दोस्तों, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान, सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान यह कब बना था? आप बोलो सर उन्नीस सौ निन्यानवे दो हज़ार। आपको एग्जाम में तो उन्नीस सौ निन्यानवे मिलेगा, नब्बे परसेंट केस में उन्नीस सौ निन्यानवे रहता है कभी कभी, लेकिन दो हज़ार भी दे देता है। तो इन दोनों में से एक ही ऑप्शन देगा, दोनों नहीं देने वाला है। तो देखिए उन्नीस सौ अगर दोनों मिले तो ऑप्शन में मिलेगा इनमें से दोनों, और अगर जो दोनों दिया हो ऑप्शन में इनमें से दोनों ना हो तो आप उन्नीस सौ निन्यानवे लगाइएगा, ठीक है ना। चलिए आगे बात करते हैं, जो हमारा छठा राष्ट्रीय उद्यान है वह है दोस्तों संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान। संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान छठवें नंबर में आता है हमारा संजय गांधी राष्ट्रीय उद्यान। इसकी स्थापना कब हुई थी? तो आप बोलोगे सर इसे प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया था कब? दो हज़ार आठ में। लेकिन स्थापना कब हुई थी? स्थापना कब हुई थी? तो आप बोलोगे सर इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यासी में। जी हाँ दोस्तों, इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ इक्यासी में जब पन्ना की हुई थी। चलिए अब देखिए ये छह हो गए दोस्तों, पहला हो गया कान्हा, दूसरा हो गया पेंच, तीसरा हो गया बांधवगढ़, चौथा हो गया पन्ना, पांचवा हो गया सतपुड़ा और छठवां हो गया संजय गांधी। ये दोस्तों छह तो राष्ट्रीय उद्यान हो गए जिन्हें टाइगर प्रोजेक्ट में शामिल किया गया। अब याद रखिएगा एकमात्र अभ्यारण्य जो प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल किया गया उसका दोस्तों नाम है राता पानी। कौन सा अभ्यारण्य आप बोलोगे सर? राता पानी। कहाँ पे स्थित है? तो राता पानी रायसेन में स्थित है। राता पानी अभ्यारण्य रायसेन में स्थित है। और याद रखिएगा एकमात्र अभ्यारण्य जो कि शामिल किया गया प्रोजेक्ट टाइगर में, तो कई बार पेपर में पूछा गया, वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए अब चलते हैं हम आगे, चलिए हम चलते हैं दोस्तों आगे। तो अब देखिए कुछ फैक्ट्स हम यहाँ से देखते हैं। तो देखिए हम पढ़ने वाले हैं सर्वाधिक पशु पक्षी वाले उद्यान और अभ्यारण्य के बारे में हम देखेंगे, और एग्जाम में डायरेक्टली क्वेश्चन आ जाता है कि बताइए कि सर्वाधिक बाघ या सर्वाधिक मोर किस अभ्यारण्य या राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं, तो यहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा बनते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देखते हैं दोस्तों सर्वाधिक बाघ। तो सबसे ज़्यादा अगर बाघ की बात करते हैं दोस्तों तो कान्हा किसली में सबसे ज़्यादा बाघ पाए जाते हैं। याद रखिएगा कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में सबसे ज़्यादा बाघ पाए जाते हैं।
वहीं अगर पूछता है सर्वाधिक बाघ घनत्व तो कहाँ है, तो आप बताओगे सर्वाधिक बाघ घनत्व बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में है। दूसरे पे अगर बात करते हैं दोस्तों, दूसरा फैक्ट तो सर्वाधिक बाघ घनत्व, तो देखिए अगला ही दे दिया, सर्वाधिक बाघ घनत्व तो कहाँ है, बांधवगढ़ में है। तो अगर संख्या में पूछेगा सर्वाधिक बाघ कहाँ पाए जाते हैं, तो आप बताएंगे कौन सा, कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। वहीं अगर पूछता है कि सर्वाधिक बाघ घनत्व कहाँ है, बोलोगे बांधवगढ़। जल्दी से कमेंट करिए बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है, जल्दी से कमेंट करिए। चलिए बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस जिले पे स्थित है। अगर बात करें दोस्तों सर्वाधिक गौर कहाँ पाई जाती है दोस्तों, सर्वाधिक गौर तो आप बोलोगे कान्हा किसली। गौर एक पक्षी की पक्षी को है, याद रखिएगा। सर्वाधिक गौर कहाँ पाई जाती है, तो आप बताएंगे कान्हा किसली में सर्वाधिक गौर। वहीं अगर पूछता है दोस्तों सर्वाधिक बारह सिंघा, तो सभी को यह क्वेश्चन सभी से बन जाएगा, बहुत ईजी है दोस्तों। बारह सिंघा कहाँ, कान्हा किसली में बारह सिंघा के लिए ही जाना जाता है। जैसे आप बोलोगे एक सींग वाला गेंडा कहाँ पाया जाता है, तो आप बोलोगे असम में। तो असम में कौन सा, आप बोलोगे कांजीरंगा। तो उसी तरह है कांजीरंगा एक सींग के गेंडा वाले, एक सींग का जो गेंडा हो तो उसके लिए प्रसिद्ध है। और मध्य प्रदेश का जो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है वह सर्वाधिक बारह सिंघा। तो याद रखिए दोस्तों, भारत का पहला ऐसा राष्ट्रीय उद्यान है जिसने अपना शुभंकर जारी किया था। जी, जी हाँ दोस्तों, जिसने अपना शुभंकर जारी किया था भूप सिंह दा बारह सिंघा। तो याद रखिएगा कान्हा, ठीक है ना, कान्हा किसली में सर्वाधिक बारह सिंघा। वहीं अगर पूछता है दोस्तों सर्वाधिक मोर, तो सर्वाधिक मोर कहाँ पाए जाते हैं दोस्तों, तो आप बताओगे नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य में। नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य में सर्वाधिक बाघ कहाँ पाए जाते हैं, नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य में। आपको कमेंट बॉक्स में करना है कि नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य कहाँ पे है, नरसिंहगढ़ अभ्यारण्य कहाँ पे है, आपको कमेंट बॉक्स में जल्दी से कमेंट करते चलिए। अब देखिए अगला फैक्ट जो है सर्वाधिक दूधराज। जी हाँ दोस्तों, सर्वाधिक दूधराज, दूधराज जो कि हमारा राजकीय पक्षी है। जी हाँ दोस्तों, हमारा राजकीय पक्षी है। आपको बताना है कि सर्वाधिक दूधराज कहाँ पाए जाते हैं। कई बार पेपर में पूछा कि कोई हमारा राजकीय पक्षी, इसलिए क्वेश्चन यहाँ से बनते हैं। तो दोस्तों कहाँ पे आप बोलोगे सर सैलाना, सैलाना अभ्यारण्य, सैलाना अभ्यारण्य, सैलाना अभ्यारण्य में सर्वाधिक दूधराज पाए जाते हैं, ठीक है ना। अब आप जल्दी जल्दी कमेंट करते चलिए सैलाना अभ्यारण्य कहाँ पे स्थित है। ये सारे क्वेश्चन मेरे द्वारा करा दिए गए हैं, यहाँ से पता भी चल जाएगा कि आपको कितना ही याद है पिछली क्लास का। अगर बात करते हैं दोस्तों सर्वाधिक खरमोर, जी हाँ दोस्तों यहाँ पे संख्या की बात कर रहा, पाए तो सभी जाते हैं हर जगह थोड़ा थोड़ी मात्रा में, लेकिन सर्वाधिक सबसे ज़्यादा में कौन से पाए जाते हैं। अब देखिए जो सातवें फैक्ट की अगर बात करें सर्वाधिक खरमोर, जी हाँ दोस्तों खरमोर भी पक्षी है, तो सर्वाधिक खरमोर कहाँ पाया जाता है दोस्तों, सरदारपुर अभ्यारण्य। सरदारपुर कहाँ पे है दोस्तों, धार में है। तो सरदारपुर अभ्यारण्य में सर्वाधिक दूध सॉरी खरमोर पक्षी सर्वाधिक पाए जाते हैं, ठीक है ना। अब चलिए आगे आठवें पे बात करते हैं दोस्तों सर्वाधिक नीलगाय, सर्वाधिक नीलगाय कहाँ पाई जाती है, बोलोगे सर गांधी सागर अभ्यारण्य। गांधी सागर अभ्यारण्य कहाँ पे है, तो गांधी सागर आप बताओ प्रोजेक्ट कहाँ पे है, गांधी सागर डैम, तो आप बताओगे सर ये तो मंदसौर में है। हाँ, तो सर्वाधिक नीलगाय अभ्यारण्य भी, नील गांधी सागर अभ्यारण्य भी कहाँ पे है? आप बोलोगे सर यह भी कहाँ पे है? मंदसौर में है। आगे अगर बात करते हैं सर्वाधिक घड़ियाल, जी हाँ दोस्तों सर्वाधिक घड़ियाल आप बोलोगे सर चंबल अभ्यारण्य में, चंबल अभ्यारण्य में, चंबल अभ्यारण्य में सर्वाधिक घड़ियाल पाए जाते हैं। दोस्तों बहुत ज़्यादा आईएमपी क्वेश्चंस हैं ये, आपको सेम ऐसे ही कॉपी में अपने लिख लेना, यहाँ से डायरेक्टली क्वेश्चन बनते हैं। अब देखिए बात करते हैं सर्वाधिक लंगूर, जी हाँ दोस्तों लंगूर बंदर की एक प्रजाति होती है, तो कहाँ पाए जाते हैं आप बताओगे? राता पानी। जी हाँ दोस्तों राता पानी में सर्वाधिक लंगूर कहाँ पाए जाते हैं? राता पानी। राता पानी की क्या विशेषता है? एकमात्र ऐसा अभ्यारण्य दोस्तों जहाँ पे टाइगर प्रोजेक्ट चलाया जा रहा है। अभी थोड़ी देर पहले हमने देखा था टाइगर प्रोजेक्ट है कहाँ पे? राता पानी। अब लोग सर रायसेन में है, तो राता पानी अभ्यारण्य में सर्वाधिक लंगूर पाए जाते हैं। आगे अगर बात करते हैं सर्वाधिक काले मृग, जी हाँ तो सर्वाधिक काले मृग, सर्वाधिक काले मृग, काले हिरण सर्वाधिक कहाँ पाए जाते हैं? आप बोलोगे सर पेंच राष्ट्रीय उद्यान। जी हाँ दोस्तों पेंच राष्ट्रीय उद्यान जिसकी स्थापना उन्नीस सौ तिरासी में हुई थी और अभ्यारण्य कब बना था? उन्नीस सौ पचहत्तर में, तो यही याद रखिएगा। तो सर्वाधिक काले मृग कहाँ पाए जाते हैं? तो आप बोलोगे सर्वाधिक मृग जो है पेंच राष्ट्रीय उद्यान में पाए जाते हैं। वहीं अगर बात करते हैं दोस्तों सर्वाधिक गिद्ध, तो सर्वाधिक गिद्ध, गिद्ध तो आप सभी लोग जानते हैं ना दोस्तों, चील की जैसे एक प्रजाति होती है गिद्ध, इनकी आंखें बहुत तेज होती हैं। तो सर्वाधिक गिद्ध कहाँ पाए जाते हैं? आप बोलोगे पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक गिद्ध पाए जाते हैं। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक गिद्ध पाए जाते हैं। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान कब बना था? आप बोलोगे सर पन्ना राष्ट्रीय उद्यान बना था सन उन्नीस सौ इक्यासी में। और प्रोजेक्ट टाइगर कब चला था पन्ना में, जल्दी से बताइए। तो हमने क्या बताया था दोस्तों, पेंच बांधू पन्ना, तो पेंच बांधू पन्ना, पन्ना कब बना था? आप बोलोगे सर उन्नीस सौ चौरानवे। पेंच बना था उन्नीस सौ बानबे, बांधवगढ़ बना था उन्नीस सौ तिरानवे, और पन्ना में प्रोजेक्ट टाइगर कब चला था? आप बोलोगे सर उन्नीस सौ चौरानवे में पन्ना में चला था। चलिए आगे चलते हैं। चलिए आगे देखिए, आगे हम देखने वाले हैं दोस्तों विशेष पशु या पक्षी हेतु अभ्यारण्य जो है उस फैक्ट हम देखते हैं। तो देखिए चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य कहाँ पे किस लिए फेमस है? है तो मुरैना में, किस लिए फेमस है? आप बोलोगे सर घड़ियाल के। देखिए क्वेश्चन पलट के ही पूछ लेता है कि घड़ियाल के लिए कौन सा अभ्यारण्य फेमस है, तो आप बोलोगे सर घड़ियाल के लिए चंबल राष्ट्रीय जो अभ्यारण्य है वो भी फेमस है। सोन नदी पर अभ्यारण्य जो बना है सीधी शहडोल में वो भी फेमस है, और केन पे। तो तीन जगह क्या चल रहा है, घड़ियाल और मगर यहाँ पे संरक्षित किए जा रहे हैं। तो तीन पहले ही मेरे द्वारा बता दिए गए हैं। तो देखिए चंबल राष्ट्रीय अभ्यारण्य जो है घड़ियाल और मगर के लिए फेमस है। वहीं अगर बात करें सोन नदी पर अभ्यारण्य बना हुआ है, ठीक है ना, सोन नदी अभ्यारण्य जो कि कहाँ पे है, सीधी शहडोल में, यहाँ पे भी घड़ियाल और मगर है। तीसरा देखिए केन अभ्यारण्य छतरपुर में और पन्ना, पन्ना छतरपुर दोनों ऑप्शन में आपको मिल सकते हैं, ठीक है ना। तो चलिए यहाँ पे भी क्या है, घड़ियाल और मगर, क्लियर है इतना, ये तीन आपको याद रखना है। तो घड़ियाल और मगर के लिए तीन अभ्यारण्य फेमस है, कौन कौन से, चंबल, सोन और केन, ठीक है ना। आगे चलिए दूधराज और खरमोर पक्षी के लिए दो अभ्यारण्य हमारे द्वारा पहले बता दिए गए हैं। पहला कौन सा देखिए सैलाना, सैलाना कहाँ है, रतलाम में, सैलाना कहाँ है, रतलाम में, रतलाम में सैलाना दूधराज और खरमोर पक्षी के लिए। दूसरा सरदारपुर धार में, सरदारपुर धार में यहाँ पे भी खरमोर और दूधराज पक्षी के लिए, याद रखिएगा खरमोर पक्षी और दूधराज के लिए, ये दोनों। तो सैलाना और सरदारपुर किसके लिए फेमस है? आप बोलो खरमोर पक्षी और दूधराज के लिए। वहीं अगर पूछते हैं घड़ियाल और मगर के लिए तो कौन कौन से तीन, तो बोलोगे सर चंबल, सोन और केन। आगे चलते हैं दोस्तों, सोन चिड़िया कई बार पेपर में पूछा गया, तो यहाँ पे भी दो अभ्यारण्य आपको याद रखना है। तो घटी गांव जो कि ग्वालियर में स्थित है, घटी गांव सोन चिड़िया के लिए फेमस है जो कि ग्वालियर में है। करेरा, जी हाँ दोस्तों करेरा अभ्यारण्य जो कि शिवपुरी में, ये भी सोन चिड़िया के लिए। तो सोन चिड़िया के लिए दो अभ्यारण्य दोस्तों फेमस है, दो अभ्यारण्य का सोन चिड़िया अगर नाम आता है दो अभ्यारण्य आएंगे, कौन कौन से? अब बोलो सर घाटी गांव जो कि ग्वालियर में है और करेरा जो कि शिवपुरी में है। चलिए आगे देखते हैं दोस्तों नौरादेही, जी हाँ दोस्तों नौरादेही, नौरादेही अभ्यारण्य सागर नील गाय के लिए फेमस है। नौरादेही, नौरादेही सागर में है और सबसे बड़ा अभ्यारण्य भी है। जल्दी से बताइए इसका कमेंट बॉक्स में जाकर के जल्दी से कमेंट करके बताइए इसका क्षेत्रफल कितना है। नौरादेही अभ्यारण्य जो है इसका क्षेत्रफल कितना है। आगे देखिए गांधी सागर जो कि मंदसौर में नीलगाय, तो नीलगाय के लिए दोस्तों कौन से दो, कौन कौन से दो आप बोलोगे सर नीलगाय के लिए नौरादेही अभ्यारण्य जो कि सागर में है और गांधी सागर जो कि मंदसौर में है, यह दोनों कहाँ पे हैं, अब किस लिए फेमस है आप बोलोगे नीलगाय के लिए। आगे अगर बात करते हैं दोस्तों कामधेनु गौ अभ्यारण्य जो कि सालरिया में है, जी हाँ दोस्तों सालरिया में है, यह पालतू गाय के लिए, जी हाँ दोस्तों गौ माता के लिए बनाया गया है, सालरिया में है, ठीक है ना, याद रखिएगा। और सुसनेर आगर, ठीक है ना, सुसनेर आगर। तो अगर बात की जाए तो कामधेनु वन्य जीव अभ्यारण्य नहीं है, तो ये भी याद रखिए कामधेनु जो वन्य जीव यह अब वन्य जीव अभ्यारण्य नहीं है, ठीक है ना, वन्य जीव अभ्यारण्य नहीं है, याद रखिएगा वन्य जीव अभ्यारण्य नहीं है। आगे बात करते हैं दोस्तों रातापानी, रातापानी रायसेन में प्रोजेक्ट टाइगर चल रहा, थोड़ी देर पहले इसको बता दिया गया है। चलिए आगे चलते हैं, अब कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट देखते हैं। यहाँ पे देखिए मध्य प्रदेश नेशनल पार्क के महत्वपूर्ण तथ्य। अब तथ्य देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण, तो मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या ग्यारह है, आप सभी को पता चल गया है दोस्तों, सभी ने बहुत अच्छे तरीके से इसको हमारे साथ पढ़ लिया है। अब देखिए राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या कितनी है, ग्यारह है। ग्यारहवां कौन सा आप बोलोगे सर पालन, कौन सा है आप बोलोगे सर पालनपुर कूनो जो कि श्योपुर में है। आगे बात करें दोस्तों मध्य प्रदेश का एकमात्र रेप्टाइल उद्यान, जी हाँ दोस्तों रेप्टाइल उद्यान पन्ना राष्ट्रीय उद्यान है, ये कई बार पेपर में पूछा गया, वेरी आईएमपी क्वेश्चन है, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत राष्ट्रीय पार्क अभ्यारण्य, जी हाँ दोस्तों सात हैं कुल, जैसे थोड़ी देर पहले मैंने बताया था छः राष्ट्रीय उद्यान और एक अभ्यारण्य, टोटल मिला के अगर बात की जाए तो सात जगह प्रोजेक्ट टाइगर चलाया जा रहा है, छह राष्ट्रीय उद्यान और एक अभ्यारण्य। वहीं अगर बात करते हैं दोस्तों भारत में प्रोजेक्ट टाइगर के जनक कौन जान, जाने जाते हैं, तो याद रखिएगा कैलाश सांखला। जी हाँ दोस्तों कैलाश सांखला, कैलाश सांखला भारत में टाइगर प्रोजेक्ट के जनक माने जाते हैं, बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। वहीं अगर बात करिए तो विश्व में, विश्व में टाइगर प्रोजेक्ट के जनक, विश्व में टाइगर प्रोजेक्ट के जनक तो आप बोलो गेनी मेनफोर्ड, गेनी मेनफोर्ड। जी हाँ दोस्तों ये दोनों क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। वहीं अगर बात करते हैं दोस्तों भारत में उन्नीस सौ तिहत्तर में प्रारंभ टाइगर प्रोजेक्ट भारत सरकार तथा वर्ल्ड लाइफ फंड की संयुक्त परियोजना है। तो कई बार पेपर में पूछा गया दोस्तों कि टाइगर प्रोजेक्ट किसके द्वारा चलाई जा रही है, भारत सहयोग किसके साथ मिलकर के, तो याद रखिए वर्ल्ड लाइफ लाइफ फंड की संयुक्त परियोजना। किसकी किसकी? भारत सरकार और वर्ल्ड लाइफ फंड की संयुक्त परियोजना है। अब अगर बात करते हैं मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ पृथक्करण के बाद नौ राष्ट्रीय उद्यान थे। जी हाँ दोस्तों, जब मध्य प्रदेश से छत्तीसगढ़ अलग हुआ था उस समय मध्य प्रदेश में नौ राष्ट्रीय उद्यान थे। कौन कितने हैं दोस्तों? आप बोलोगे सर नौ राष्ट्रीय उद्यान थे। अब कितने हैं? अब ग्यारह हैं। पहले नौ थे, अब कितने हैं? अब ग्यारह हैं। याद रखिएगा ग्यारह कौन से? जो 2000 के बाद बने होंगे, जो 2000 के बाद बने होंगे वही वाले। कौन कौन से? तो दसवां कौन सा था? आप बोलोगे सर जो डायनासोर, जो कि 2010 में बना था डायनासोर राष्ट्रीय उद्यान, और जो अभी 2018 में बना है कौन सा? आप बोलोगे सर पालनपुर कूनो राष्ट्रीय उद्यान। तो याद रखिएगा ये दो कब बने हैं? जब छत्तीसगढ़ अलग हो गया था, 2000 बाद के बने हैं। उसके पहले जब छत्तीसगढ़ अलग होता तो कितने थे? तो नव राष्ट्रीय उद्यान थे। ये फैक्ट्स हो गए कंप्लीट। अब चलिए आगे चलते हैं। तो आगे बात करते हैं दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट डेटा है। चलिए देखिए, मध्य प्रदेश में जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र। तो अगर बात करते हैं दोस्तों, कई बार पेपर में पूछा गया डायरेक्टली इनकी संख्या कि मध्य प्रदेश के में कितने जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र हैं। तो मध्य प्रदेश में जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्रों की संख्या तीन है। जी हाँ दोस्तों, 2016 का एमपीएसआई का प्रश्न है। जी हाँ दोस्तों, एमपीएसआई का प्रश्न है, तो याद रखिएगा तीन है। कौन कौन से? तो पहला देखिए, सबसे पहले जो बना था पचमढ़ी जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र। जी हाँ दोस्तों, पचमढ़ी जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र। वहीं अगर बात करते हैं दूसरा तो अमरकंटक जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र, अमरकंटक जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र। तीसरे की बात करते हैं दोस्तों तो पन्ना जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र, पन्ना जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र। ये तीनों के दोस्तों आपको नाम याद रखने हैं। कितने जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र हैं? आप बोलोगे सर तीन जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र हैं। कौन कौन से? तो पहला पचमढ़ी जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र, दूसरा अमरकंटक जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र, तीसरा पन्ना जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र। तो दोस्तों ये आपको याद रखना है। चलिए अब इनके बारे में थोड़ा सा हम डिटेल देख लेते हैं। तो सबसे पहले अगर बात करते हैं दोस्तों पचमढ़ी, जी हाँ दोस्तों, सबसे पहले पचमढ़ी जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र के बारे में देखते हैं। तो देखिए इसकी स्थापना हुई थी तीन मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे। जी हाँ दोस्तों, तीन मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे को पचमढ़ी को जैव मंडल जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र घोषित किया गया था। यह मध्य प्रदेश का पहला जैव मंडल रिजर्व था, यानी जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र और भारत का ग्यारहवां था। याद रखिएगा भारत का ग्यारहवां था। तो चलिए जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए भारत में वर्तमान में कितने जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र हैं। जल्दी से कमेंट करके बताइए। चलिए जल्दी से कमेंट करिए कि भारत वर्तमान में भारत में कितने जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र हैं। मध्य प्रदेश में तो मैंने बता दिया तीन हैं, भारत में कितने हैं। तो अगर बात करें दोस्तों पचमढ़ी जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र तो तीन मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे। दोस्तों ये आपको पूरा का पूरा डेट सहित याद रखना, तीन मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे को मध्य प्रदेश का, क्योंकि ये पहला था। अगर बात करते हैं दोस्तों यूनेस्को ने दो 2009 में इसे मान्यता दी थी। जी हाँ दोस्तों, यूनेस्को ने 2009 में इसे मान्यता दी थी, इसलिए इम्पोर्टेंट हो जाता है, ठीक है ना। चलिए अब दूसरे की बात करते हैं दोस्तों, कौन सा? अमरकंटक वाला। तो देखिए दूसरा है अमरकंटक का, जिस जो कि डिंडोरी और अनूपपुर में स्थित है। डिंडोरी और अनूपपुर में स्थित है अमरकंटक जैवमंडल आरक्षित क्षेत्र, डिंडोरी और अनूपपुर में आता है। अमरकंटक सभी को पता है अनूपपुर में आता है। तो देखिए ये मध्य प्रदेश का दूसरा है। कौन सा है दोस्तों? मध्य प्रदेश का दूसरा है। और भारत का कौन सा आप बोलोगे सर? भारत का चौदहवां है, भारत का फोर्टीन्थ नंबर का है। स्थापना देखिए इसकी 30 मार्च 2005 में हुई थी, 30 मार्च 2005 में हुई थी इसकी स्थापना, 30 मार्च 2005 में हुई थी, ये आपको याद रखना है डेट सहित। अगर बात करें मध्य प्रदेश छत्तीसगढ़ का संयुक्त है। जी हाँ दोस्तों, देखिए कि पचमढ़ी वाला क्षेत्र, वहाँ पे करार घाटी का भी विवाद चल रहा था, ठीक है ना। तो ये मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ का याद रखिएगा संयुक्त, क्योंकि मध्य प्रदेश में देखिए डिंडोरी और अनूपपुर आता है और छत्तीसगढ़ का बिलासपुर ये वाले क्षेत्र पे आता है, तो ये आपको याद रखना है। तो मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ का यह संयुक्त है। देखिए बिलासपुर का मरवाही जंगल सफ़ेद भालू के लिए प्रसिद्ध है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट दोस्तों प्रश्न है। बिलासपुर का कौन सा? मरवाही जंगल। जी हाँ दोस्तों, मरवाही जंगल, मरवाही जंगल सफ़ेद भालू के लिए दोस्तों दुर्लभ प्रजाति है, सफ़ेद भालू के लिए प्रसिद्ध है। अब देखिए तीसरा हमारा जो जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र है मध्य प्रदेश का, ये रहा तीसरा दोस्तों, कौन सा? पन्ना। जी हाँ दोस्तों, पन्ना जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र। तो पन्ना जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र की अगर बात करें, इसकी स्थापना हुई थी 2011 में। जी हाँ दोस्तों, 2011 में अगर बात करते हैं तो मध्य प्रदेश का तीसरा, जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश का कौन सा आप बोलोगे सर? थर्ड। मध्य प्रदेश का तीसरा जैव आरक्षित क्षेत्र। तो अगर भारत की बात करें दोस्तों, भारत का अठारहवां, जी हाँ दोस्तों, भारत का अठारहवां, भारत का अठारहवां जैव आरक्षित क्षेत्र है। अगर बात करें तो केन नदी का प्रवाह क्षेत्र है, ये केन नदी का यह प्रवाह क्षेत्र होता है कि पन्ना में वैसे भी केन नदी प्रवाहित होती है। तो ये तीनों आपको याद रखने हैं, ठीक है ना। चलिए अब चलते हैं हम अपने अगले फैक्ट्स पे। तो देखिए अब कुछ हम यहाँ पे देखेंगे कि जो जैव विविधता पर मध्य प्रदेश के जो संस्थागत और जो अन्य प्रयास हैं, यहाँ से भी क्वेश्चन बनते हैं, इनको भी हम थोड़ा सा देख लेते हैं। तो देखिए जैव विविधता विभाग की स्थापना अगर बात की जाए 2001 में की गई थी। जैव विविधता विकास, जी हाँ दोस्तों, जैव विविधता विभाग की स्थापना कब की गई थी? डायरेक्टली आपको सन याद रखना है। जैव विविधता विकास की स्थापना कब की गई थी? 2001 में। मध्य प्रदेश चाहे एमपीपीएससी का प्रीलिम्स ले लीजिए या पीबी द्वारा जितने एग्जाम कराए जाते हैं वहाँ पे सन बहुत ज़्यादा आते हैं। जी हाँ दोस्तों, सन बहुत ज़्यादा आते हैं, इसलिए आपको सन वाले क्वेश्चन ये तो याद ही रखने हैं। अब देखिए मध्य प्रदेश राज्य जैव विविधता, देखिए यहाँ पे जैव विविधता है और यहाँ पे मध्य प्रदेश राज्य जैव विविधता बोर्ड। जी हाँ दोस्तों, जैव विविधता बोर्ड की स्थापना सन 2002 में की गई थी। तो याद रखिएगा, अगर जैव विविधता विभाग की बात करेगा तो आप बोलोगे सर 2001 में। वहीं अगर बोलेगा मध्य प्रदेश राज्य जैव विविधता बोर्ड, याद रखिएगा थोड़ा सा अंतर है, जैव विविधता बोर्ड तो इसकी स्थापना की गई थी सन 2002 में। वहीं अगर बात करते हैं मध्य प्रदेश जैव औद्योगिक परिषद, जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे इन तीनों पे बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता है जब हम अलग अलग पढ़ते हैं, तो इसलिए ये तीनों को हम यहाँ पे इकट्ठा लेकर के आए हैं। तो देखिए, मध्य प्रदेश जैव औद्योगिक परिषद की स्थापना 2005 में हुई थी। देखिए इनका सन भी आसपास है, तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है, आपको अच्छे तरीके से याद करना। अगर पूछता है जैव विविधता विकास तो आप बोलोगे सर 2001। वहीं अगर बात करते हैं राज्य जैव विविधता बोर्ड तो आप बोलोगे सर 2002। वहीं अगर बात करोगे मध्य प्रदेश औद्योगिक परिषद की स्थापना सन 2005। यहाँ तक क्लियर है। चलिए अगले फैक्ट की बात करते हैं, जलीय जैव विविधता का डिजिटल मैप। जी हाँ दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, जलीय जैव विविधता का डिजिटल मैप बरकत उल्ला। जी हाँ दोस्तों, बरकत उल्ला विश्वविद्यालय जो कि भोपाल में स्थित है, विश्वविद्यालय भोपाल द्वारा किया जा रहा है जलीय जैव विविधता का डिजिटल मैप। अभी दोस्तों जब पेपर हुआ था संविदा वर्ग एक और वर्ग दो में, तब यह प्रश्न पूछा गया था कि जलीय जैव विविधता का डिजिटल मैप किसके द्वारा किया जाता है, कौन से विश्वविद्यालय के द्वारा। तो याद रखिएगा बरकतुल्ला विश्वविद्यालय जो कि भोपाल में है। आगे अगर बात करते हैं दोस्तों अगले फैक्ट की, तो मोगली उत्सव एवं प्राकृतिक भ्रमण, यानी कि बच्चों में जैव विविधता के प्रति जागरूकता पैदा करना ही क्या है, मोगली उत्सव। याद रखिएगा मोगली उत्सव का संबंध किससे, तो याद रखिएगा बच्चों में जैव विविधता के प्रति जागरूकता। देखिए मोगली एक बच्चा रहता है, वो जीवों के प्रति कितना उसका प्रेम दिखाया गया है। अगर आपने मोगली मूवी देखी होगी, मोगली के बारे में या मोगली सीरियल भी देखा होगा, तो एक छोटा सा बच्चा कैसे जीवों की दर्द और पीड़ा को समझता है और उनके साथ कैसे बात करता है, उनकी भावनाओं को कैसे समझता है, तो याद रखिएगा तो बच्चों में जैव विविधता के प्रति जागरूकता पैदा करना ही मोगली उत्सव एवं प्राकृतिक भ्रमण प्रोग्राम है, याद रखिएगा। आगे अगर बात करते हैं दोस्तों तो लोक जैव विविधता पंजी का निर्माण, याद रखिएगा लोक जैव विविधता पंजी का निर्माण जैव विविधता संस्थान पणजी द्वारा किया जाता है। लोक जैव विविधता का पंजी का निर्माण याद रखिएगा किसके द्वारा किया जाता है, तो जैव विविधता संस्थान पणजी द्वारा, पणजी द्वारा। जल्दी से बता दीजिए पणजी कहाँ पे है, किस राज्य में है पणजी, जल्दी से कमेंट बॉक्स में करिए पणजी कहाँ पे है, किस राज्य पे है पणजी। आगे फैक्ट की अगर बात करते हैं दोस्तों तो राज्य जैव विविधता पार्क विभिन्न भागों में स्थापना का निर्णय करता है। कौन निर्णय करता है? राज्य जैव विविधता पार्क, राज्य जैव विविधता पार्क विभिन्न भागों में स्थापना का निर्णय करता है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों, तो आगे देखिए कुछ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पे हम संगठन देखेंगे, स्थापना वर्ष देखेंगे, उनका मुख्यालय देखेंगे। चलिए तो सबसे पहले देखिए पर्यावरण नियोजन एवं समन्वय संगठन, जिसको हम इफ्को के नाम से जानते हैं, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कंठस्थ कर लीजिएगा, लिस्ट सेम इसी तरह बना लीजिएगा दोस्तों। इसका सन पूछ लेता है या मुख्यालय पूछ लेता है तो मुख्यालय की दिक्कत नहीं है, मोस्टली जो भी पर्यावरण से संबंधित जो भी मुख्यालय है भोपाल में है, तो याद रखिएगा मुख्यालय में तो भोपाल लगा के चले आना है। तो देखिए पर्यावरण नियोजन एवं समन्वय संगठन, जिसको हम इफ्को कहते हैं, इसकी स्थापना वर्ष याद रखिएगा 5 जून 1981। जी हाँ दोस्तों, 5 जून 1981 में हुई थी, जो कि भोपाल में है। दूसरा बात करते हैं दोस्तों आपदा प्रबंध संस्थान। जी हाँ दोस्तों, आपदा प्रबंध संस्थान बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट, कई बार पेपर में पूछा गया है। तो आपदा प्रबंध संस्थान याद रखिएगा मध्य प्रदेश देश का ऐसा पहला राज्य जिसने यह संस्थान सबसे पहले आपदा प्रबंध के बारे में आपदा प्रबंधन स्टार्ट किया था। तो याद रखिएगा 19 नवंबर सन उन्नीस सौ सतासी में इसकी स्थापना की गई, जो कि भोपाल में। इंपॉर्टेंट इसलिए क्योंकि मध्य प्रदेश ऐसा करने वाला पहला राज्य था। देखिए आगे मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड। जी हाँ दोस्तों, मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड, इसकी स्थापना 1974 में हुई, यह भी कहाँ है, भोपाल में है। मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड की स्थापना कई बार पेपर में पूछा गया है, इसलिए आपको याद रखना है 1974 मध्य प्रदेश प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड 1974, जो कि कहाँ पे है, भोपाल में है। आगे देखिए मध्य प्रदेश झील संरक्षण प्राधिकरण। जी हाँ दोस्तों, भोपाल में तो ऐसे भी झीलों का भंडार है, तो भी लॉजिक लगा सकते हो। तो मध्य प्रदेश झील संरक्षण प्राधिकरण 2004, 2004 है कहाँ पे, भोपाल में। तो भोपाल में देखिए बड़े बड़े झीलें हैं, वैसे भी झीलों के लिए जाना जाता है। अब देखिए मध्य प्रदेश इको पर्यटन विकास बोर्ड, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट फैक्ट याद रखिएगा। मध्य प्रदेश इको पर्यटन विकास बोर्ड की स्थापना जुलाई 2005, जी हाँ दोस्तों जुलाई 2005 में की गई थी, जो कि कहाँ पे है, भोपाल में है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट याद रखिएगा दोस्तों, जहाँ आज जितने भी मैं फैक्ट लेकर के आया हूँ हर फैक्ट में क्वेश्चन है। जी हाँ दोस्तों, आपको ये पूरे फैक्ट रट लेना है, कंठस्थ कर लेना है, एकदम से आत्मसात कर लेना है। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों अगले स्लाइड पे। तो देखिए अगला स्लाइड हमारा ये रहा, जंगल गली गलियारा। जी हाँ दोस्तों, जंगल गलियारा। अब ये होता क्या है अच्छे से समझने का प्रयास करिएगा। देखिए क्या होता है दोस्तों, मान लीजिए यहाँ पे एक जंगल है, थोड़ा समझिएगा। मान लीजिए यहाँ पे एक जंगल है और यहाँ पे एक जंगल है, ठीक है ना। थोड़ा सा हम यहाँ पे एक पेज ले लेते हैं। तो देखिए मान लीजिए यहाँ पे एक जंगल है, देखिएगा एक जंगल मान लीजिए यहाँ पे है ये, और आगे एक जंगल, एक सेकेंड रुकिएगा, देखिए मान लीजिए यहाँ पे एक जंगल है, दूसरा जंगल यहाँ पे है, एक राष्ट्रीय उद्यान यहाँ पे, एक राष्ट्रीय उद्यान यहाँ पे। मान लीजिए दो हम ले लेते हैं जो अगल बगल हों, तो हम बांधवगढ़ और पन्ना की बात कर लेते हैं। तो देखिए मान लीजिए ये वाला कौन सा, ये वाला पन्ना राष्ट्रीय उद्यान हो गया और ये वाला बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान हो गया। अब क्या होता है दोस्तों, ये दोनों तो अलग है, यहाँ पे लोग रहते हैं। तो जो जंगल गलियारा योजना होती है, क्या किया जाता है दोस्तों, ये बीच में इनके ये जो इन दोनों राष्ट्रीय उद्यानों को आपस में वृक्ष लगा करके, वृक्ष की लगा करके एक रोड जैसे चौड़ी चौड़ी पट्टी के रूप में लगातार वृक्ष यहाँ पे वृक्षारोपण करके इन दोनों राष्ट्रीय उद्यानों को जोड़ दिया जाता है, जिसे हम जंगल गलियारा योजना के नाम से जानते हैं। अब क्या होगा, यहाँ के जीव यहाँ और यहाँ के जीव यहाँ पे आते जाते रहेंगे। तो ये जंगल गलियारा होता है, वृक्ष लगा करके दोस्तों ये दोनों जंगल को आपस में जोड़ दिया जाता है, जिसे हम जंगल गलियारा के नाम से जानते हैं। क्लियर इतना? चलिए अब देखिए, पर्यावरण रक्षा की दिशा में, पर्यावरण रक्षा की दिशा में लागू अनेक योजनाओं में मध्य प्रदेश जंगल गलियारा बनाए जाने संबंधी एक अनूठी योजना 1999 है। याद रखिए 1999 योजना चलाई गई थी। इस योजना के अंतर्गत दो अभ्यारण्य व दो राष्ट्रीय उद्यानों को इनके बीच एक वन क्षेत्र की पट्टी, देखिए वन क्षेत्र की पट्टी, पेड़ लगा करके वन क्षेत्र की पट्टी विकसित करके जोड़ा जाना है। जी हाँ दोस्तों, चाहे दो राष्ट्रीय उद्यान हो या दो अभ्यारण्य हो, इनको वन की पट्टी के द्वारा क्या करके दोनों को जोड़ना है, दोनों को जोड़ना है। जैसे अभी मैंने बता दिया, एक ये हो गया, दूसरा ये हो गया, ये दोनों आपस में, यहाँ के जीव यहाँ नहीं आ सकते हैं और यहाँ के जीव यहाँ नहीं आ सकते हैं, तो इन दोनों के जंगल के छोटे छोटे पेड़ लगा करके इनको क्या किया जाता है, दोनों में आपस में जोड़ दिया जाता है। तब यहाँ से जीव जंतु एक दूसरे पे इधर आते जाते रहेंगे। क्लियर इतना? तो वन क्षेत्र की पट्टी विकसित करके जोड़ना है। जोड़े जाने वाले प्रस्तावित राष्ट्रीय उद्यानों में बांधवगढ़, शहडोल और कान्हा, याद रखिएगा बांधवगढ़, शहडोल व कान्हा मंडला सम्मिलित, मतलब बांधवगढ़ और मंडला को आपस में जोड़ा जाना है। याद रखिएगा बांधवगढ़ और मंडला को, वो मैं आपको एग्जाम्पल दिया था, तो दो अगल बगल में जो होते हैं उनको जोड़ दिया जाता है। तो बांधवगढ़ और मंडला को आपस में जोड़ा जाना सम्मिलित है। इतना क्लियर है? I think आप समझ चुके होंगे। जल्दी से बताइए, इतना क्लियर है? चलिए दोस्तों हमारा यह अगला स्लाइड है। देखिए गिद्ध गणना, याद रखिए गिद्ध गणना, गिद्ध गणना, तो याद रखिए गिद्ध सबसे ज्यादा कहाँ पाए जाते हैं? थोड़ी देर पहले मैंने बताया था किस राष्ट्रीय उद्यान में, तो याद रखिए पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में सबसे ज्यादा गिद्ध पाए जाते हैं। तो देखिए भारतीय वन्य प्रबंध संस्थान भोपाल द्वारा की जाती है। कई बार पेपर में पूछा गया दोस्तों गिद्धों की गणना किसके द्वारा की जाती है, तो याद रखिए भारतीय वन प्रबंध संस्थान। जी हाँ दोस्तों, भारतीय वन प्रबंध संस्थान के द्वारा गणना की जाती है किसके? गिद्धों की।
अगर बात करें दोस्तों प्रथम गिद्ध गणना, जी हाँ दोस्तों प्रथम गिद्ध गणना 2016 में 2016 में की गई थी, जिसमें प्रदेश में सात प्रजाति के, कितने प्रजाति के याद रखिएगा, सात प्रजाति के सात हजार गिद्ध पाए गए थे। बहुत अच्छा डेटा देखिए, सात प्रकार के सात हजार, तो याद रखिएगा सात प्रकार के सात हजार गिद्ध पाए गए, ठीक है ना, सात प्रजाति के। प्रदेश का गिद्ध संरक्षण क्षेत्र पन्ना है, देखिए अभी थोड़ी देर पहले मैंने बताया सर्वाधिक संख्या में पन्ना में पाए जाते हैं। दूसरा कोरबा, याद रखिएगा, दूसरा केरवा, याद रखिए कोरबा नहीं, कोरबा तो पहुंच जाओगे दूसरे स्टेट में, क्या है केरवा। केरवा कहाँ है, भोपाल में, 2017 में स्थापित है। दूसरा 2017 में स्थापित है, कहाँ, केरवा भोपाल में। अगर वहीं बात करते हैं दोस्तों जो दूसरी गिद्ध गणना हुई थी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, करंट से भी जुड़ा हुआ है, दो हज़ार उन्नीस में हुई थी। कब हुई थी? 2019 में। तो पहली कब हुई थी पेपर में ये पूछता कि पहली गिद्ध गणना कब हुई थी, आप बोलोगे सर 2016 में हुई थी। उसमें कितने गिद्ध पाए गए थे? तो उसमें गिद्ध 7000 और सात ही प्रजाति के पाए जाते। ये गणना करवाता कौन है? तो आप बोलोगे भारतीय वन प्रबंधन संस्थान भोपाल के द्वारा की जाती है। जो दूसरी गणना हुई थी कब हुई थी? आप बोलोगे सर 2009 में हुई थी। तो इसमें गिद्धों की संख्या कितनी पाई गई? तो इस गणना में गिद्ध बढ़कर कितने हो गए दोस्तों? तिरासी सौ हो गए, तिरासी सौ हो गए, याद रखिए आठ हज़ार तीन सौ हो गए। पहली बार में कितने थे? तो बोलोगे सर सात प्रजाति के सात हज़ार थे। फिर गिद्धों की संख्या में संरक्षण किया जाने लगा तो कितने हो गए? देखिए तेरह सौ की वृद्धि हो गई। कितने की वृद्धि हो गई? तेरह सौ की। तो कितने हो गए? आठ हज़ार तीन सौ हो गए। इतना क्लियर है? चलिए तो दोस्तों यहाँ से हमारा जो राष्ट्रीय उद्यान वाला और वन्य जीव अभ्यारण्य वाला टॉपिक होता है ये होता है कंप्लीट। अब यहाँ से आपका ऐसा सिंगल क्वेश्चन नहीं होगा कि जो आपके एग्जाम में आए और आपसे ना बने। आपको अच्छे तरीके से अब कहीं और देखने की आवश्यकता नहीं है। जो फैक्ट यहाँ पे बताए गए हैं दोस्तों सौ प्रतिशत सही, जी हाँ दोस्तों हंड्रेड परसेंट करेक्ट बताए गए हैं और जो कि सरकारी बुक से हर जगह ऑथेंटिक जगह से उठाए गए हैं। तो आप अच्छे तरीके से जिस तरह अभी तक हमारे साथ ट्रस्ट बनाए रखिएगा और बनाए रहे थे उसी तरह बनाए रखिएगा और इसको अच्छे तरीके से कंठस्थ कर लीजिएगा, याद कर लीजिएगा, आने वाले एग्जाम में आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट इससे मिलने वाला है। तो दोस्तों चलिए जल्दी से कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए आपको हमारा यह सेशन कैसा लगा। जल्दी से कोई डाउट हो तो आप डाउट अपना पूछ सकते हैं, कोई डाउट हो तो आप डाउट पूछ सकते हैं। और हाँ, आप कमेंट बॉक्स में भी बता सकते हैं कि अब अगला वीडियो आपको किस टॉपिक में चाहिए, आपको मध्य प्रदेश यानी कि MPGK में कौन से टॉपिक में प्रॉब्लम हो रही है, तो जल्दी से आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता भी सकते हैं कि किस टॉपिक पे आपको अगला वीडियो चाहिए। चलिए ठीक है ना, चलिए किसी को कोई डाउट नहीं है, चलिए ठीक है। हाँ अब लास्ट में एक बार और आपको अगर हमारे चैनल में हमारे द्वारा पढ़ाया गया पसंद आ रहा है तो आप ज़रूर शेयर करिए अपने दोस्तों को और बताइए दोस्तों, ये आपका अपना यूट्यूब चैनल है और आपकी जो भी समस्या हो बिल्कुल आप हमें बता सकते हैं कमेंट बॉक्स में जा करके, उसको अच्छे तरीके से पढ़ा जाएगा और आपका जवाब दिया जाएगा। आपने हमें सुना, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। खुश रहिए, मस्त रहिए, अपने और अपने माता पिता का नाम रोशन करिए। मिलते हैं हम अपने अगले क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।